कास रोग। कास रोग को हिंदी में खांसी कहते हैं। कास के पांच भेद बताए गए हैं, बातज, पित्तज, कफज, क्षतज एवं क्षयज। बातज, पित्तज जो कफज होते हैं वो साध्य व्याधि होती हैं और क्षतज और क्षयज याप्य व्याधि होते हैं। साध्य वह होते हैं जो आराम से सही हो जाते हैं, याप्य जो मतलब सही तो हो जाते हैं लेकिन उनमें थोड़ा टाइम लगता है। अब कास की चिकित्सा की बात करते हैं तो सबसे पहले हम लोग इसमें स्नेहन कराते हैं, फिर स्वेदन कराते हैं, उसका संशोधन चिकित्सा कराते हैं। अगर बातज कास है तो आपको बस्ती कर्म कराना है, पित्तज कास है तो विरेचन कर्म कराना है, कफज कास है तो बमन कर्म कराना है। अब बात करते हैं इनके औषधि योगों की। रस में लीला विलास रस, लक्ष्मी विलास रस आदि आप ले सकते हैं, जिसकी मात्रा 125 से 250 mg ले सकते हैं। चूर्ण में अगर हम बात करते हैं तो आप बिडंग आदि चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो इसकी मात्रा तीन से छः ग्राम आप ले सकते हैं। और घृत की हम बात करते हैं तो कंटकारी घृत या बिडंग आदि घृत का हम यूज कर सकते हैं, पिपल आदि घृत का भी यूज कर सकते हैं, जिसकी मात्रा हम 10 से 20 एम एल लेते हैं।